Hello and Jai Hind student, welcome once again to your own channel Sir Tarun Rupani Commerce. हाँ, बारी है एक्ट 2 Scene 2 Tempest की। तो चलिए लाइन बाय लाइन समझते हैं इस पूरे सीन को। तो ये सीन एक सबप्लॉट है, एक तरह से कहें एक कॉमेडी सीन है, एक रिलीफ सीन है। जो इंटेंस सीन था प्लानिंग का, प्लॉटिंग का, एलोन्जो को मर्डर करने का, एक्ट 2 Scene 1, उसके बीतने के बाद ये सीन ऑफ रिलीफ है। ये विलियम शेक्सपियर की ये एबिलिटी है कि वो, आ, ऑडियंस को क्या करते हैं, रिलैक्स करने के लिए बीच में कुछ कॉमेडी, कुछ ऐसा डाल देते हैं ताकि ऑडियंस क्या हो जाए, रिलीज हो जाए, हाँ रिलैक्स महसूस करे। यहां पर सिचुएशन कुछ इसी तरीके से बनेगी। कैलिबन अपना वुड पिकिंग करने का काम कर रहा है as ordered by the Prospero, और उसे मिलता है ट्रिंकोलो। और क्या कन्वर्सेशन होता है ट्रिंकोलो कैलिबन के बीच में, और फिर पहुंचता है स्टेफेनो, और उन तीनों के बीच में। इसी का बहुत ही अच्छा एक कॉमेडी, हाँ आज सीन देखेंगे। तो कैलिबन साथ में उठा रहा है लॉग ऑफ वुड, उसके, उसको काम मिला है लकड़ियां लाने के लिए, हाँ फायरवुड लाने के लिए बुलाया है, और उसे मिलता है ट्रिंकोलो। ट्रिंकोलो उसे लगता है, हाँ कैलिबन को लगता है, कैलिबन को लगता है ये जो ट्रिंकोलो है वो एक स्पिरिट है, और इसे भेजा किसने है, प्रॉस्पेरो ने भेजा है उसे टॉर्चर करने के लिए। और इसी बीच तूफान चल रहा होता है, तेज हवाएं चल रही होती है, और ट्रिंकोलो डर जाता है। ट्रिंकोलो इस कैलिबन के ही क्लोक के अंदर घुस जाता है। उसे जब कुछ नहीं समझ में आता है तूफान में डर के, वो ट्रिंकोलो के ही एक चोंगा टाइप का होता है, एक ढीला सा वस्त्र होता है ना जो चोंगा टाइप का पहनते हैं लोग, उसके अंदर घुस जाता है ट्रिंकोलो के। और दोनों ही क्या होते हैं, जमीन में लेटे होते हैं और कांप रहे होते हैं। और इधर बीच पहुंचता है स्टेफेनो, जो कि नशे में धुत है, और वह गिरते पड़ते हुए, लुढ़कते हुए चलता हुआ आ रहा है। स्टेफेनो कैलिबन को देखता है और स्टेफेनो इसे अजीब दृष्टि से, हाँ थोड़ा उसका मजाक उड़ाते हुए महसूस करता है, और कैलिबन को वह कांपते देख उसके मुंह में अपनी बॉटल ऑफ यस अल्कोहल पिला देता है। कैलिबन को लगता है ये कोई भगवान है, ये कोई भगवान है जो उसे क्या करने आया है, इसकी मदद करने आया है, और वह रेडी हो जाता है उसका सेवक बनने के लिए, उसका गुलाम बनने के लिए। आइए क्या कॉमेडी है इस पूरे सीन में देखेंगे। तो ये सीन आइलैंड के ही, इसी आइलैंड के एक दूसरे पार्ट में टेक प्लेस कर रहा है। आप सीन में कैलिबन को देखेंगे with a log of wood, और चल रहा है, बिजली कड़क रही है तेज, और कैलिबन तो आप जानते ही हैं हमेशा चिड़चिड़ा रहता है, हमेशा गुस्सा करता रहता है, क्योंकि वो कामचोर है, क्योंकि वो काम नहीं करना चाहता है, हाँ क्योंकि सिविलाइज नहीं है ना, वाइल्ड है ना। और कैलिबन अब गुस्से में क्या बड़बड़ा रहा है ये देखिएगा। All the infections that suck, that sun sucks up, अर्थात सारी बीमारियां, सारे जर्म्स जो इन्फेक्शंस एक तरह से जर्म्स होते हैं, सारे जर्म्स जो सन क्या करता है, पिकअप कर लेता है, सक कर लेता है। कहां से पिक कर लेता है? बॉक्स से, फैन से, फ्लैट से, ये सब गंदी प्लेसेस हैं, हाँ, जहां पे ज्यादा जर्म्स पाए जाते हैं, मार्शी लैंड्स हैं। फॉल ऑन प्रोस्पेरो, और ये सब जाके किसको लग जाएं? प्रोस्पेरो के वो सारे ऊपर जर्म से लग जाएं, एंड मेक हिम, और उसका पूरा शरीर क्या हो जाए, पूरा शरीर एक एक इंच क्या बन जाए, घायल हो जाए या डिजीज से भर जाए। क्यों प्रोस्पेरो से नफरत करता है आप जानते ही हैं, क्योंकि प्रोस्पेरो उससे काम करवाता है। प्रोस्पेरो कैलिबन को क्या करता है, यस, अपने अंडर में रखता है। और इस बात को कैलिबन को बड़ा गुस्सा है, उसे लगता है कि मेरा ये आइलैंड था मेरी माँ के बाद, और मैं ही इस आइलैंड में एक सर्वेंट बन के रह रहा हूँ, ठीक है ना। तो कॉन्ट्रास्ट यही है। और हिज स्पिरिट्स हियर मी, और कैलिबन डरता भी उसी से ही है, प्रोस्पेरो से। उसे लगता है कि प्रोस्पेरो की स्पिरिट्स इस आइलैंड में हर तरफ है। आप तो मालूम ही है प्रोस्पेरो के पास सुपरनेचुरल पावर है, तो उसकी जो स्पिरिट्स हैं उसे हमेशा टॉर्चर करती हैं। Yet I need must curse, पर मैं उसे क्या करूंगा, कर्स जरूर करूंगा। ये सब उसे क्या कर रहा है, अनाप शनाप बके जा रहा है, श्राप दिए जा रहा है। कैलिबन श्राप दे रहा है प्रोस्पेरो को। But they, they will nor pinch fright me with urchin shoes. अपने लिए कह रहा है कि मुझे अर्चिन से, हेजहॉग से, जो सुई चुबाने वाले ऑर्गेनिजम्स होते हैं, हाँ, जिसे आप गॉब्लिन्स कहते हैं, हेजहॉग्स कहते हैं, ये मुझे नहीं डरा सकते हैं। Pinch me in the mire nor lead me like a firebrand in the dark. वो कह रहा है कि मुझे ये भली कितना ही क्या करे, पिंच करें, मेरे शरीर में छेद छेद कर दें, है ना, मेरे बॉडी में क्या करें, छेद छेद कर दें। देखिए फायर ब्रांड क्या होता है, fire brand is a phosphorescent light which keeps going off and on in the marshy land. जो यहां पर आने वाली रोशनी है इस मार्शी लैंड पर, है ना, तो मुझे क्या करना है, इस डार्क में भी चलना आता है, अनलेस ही बिड देम। यहां पर ही कौन है, प्रोस्पेरो। तो उसे म-, विश्वास है कि मैं इन सारी जगहों को फेस कर लूंगा, बर्दाश्त कर लूंगा, अर्चिन्स को भी बियर कर लूंगा, बस जब तक क्या ना करे प्रोस्पेरो उनको ऑर्डर ना दे दे। But every trifle are there they set upon me. अर्थात उसे लगता है कि हर कोई चीज जो भी उसे परेशान कर रही है, तकलीफ दे रही है, उन सब तकलीफ देने का, ट्रिफल देने का कौन है रीजन, वो रीजन है उसके लिए प्रोस्पेरो। समटाइम्स लाइक एक, जैसे कुछ एग्जांपल देता है, कभी एप्स आ जाते हैं और वो माओ करने लगते हैं, चैटर करने लगते हैं एट मी, इसको देख के मुंह बनाते हैं, माओ मतलब होता है इसको मुंह चढ़ाते हैं, एंड आफ्टर बाइट मी, और कभी-कभी इसको तो काट लेते हैं। कौन? एप्स। एप्स तो दिखा ही ना, बड़े वाले बंदर जो बड़े डरावने लगते हैं ना, आपने देखा होगा। और कभी-कभी क्या देखता है ये, दैट हेजहॉग्स, ये सब कौन है याद रखना, ये सब स्पिरिट्स बाय द प्रोस्पेरो है, जो कैलिबन को उसके काम न करने के लिए, डिसओबीडियंस के लिए उसको टॉर्चर करते हैं।
कभी कभी हेजॉग्स आ जाते हैं। हेजॉग्स देखा है ना आपने? हाँ, हेजॉग्स देख लीजिएगा। तो हेजॉग्स क्या करते हैं? Lie tumbling in my bare foot. कभी कभी उसके पैरों के सामने हेजॉग्स आ जाते हैं। हेजॉग्स में बड़े बड़े कांटे होते हैं, बहुत ही ज्यादा वो क्या होते हैं, फियरफुल होते हैं। And mount their pricks at my footfall, और वो मेरे पूरे फुटफॉल पर अर्थात पैरों पे क्या करते हैं, कांटे चुभे देते हैं। और क्या होता है, sometimes I wonder I I all wound with adders. Adders क्या होता है, सांप। और कभी-कभी क्या मिल जाता है उसे, सांप मिल जाता है, स्नेक मिल जाता है, और सांप भी उसे क्या करता है, डस लेता है। Who with cloven tongue do hiss me into madness. Hiss का मतलब समझ गया ना, सांप उसे तेजी से तेजी से डस मार देता है और उसे क्या कर देता है, समझ गया ना, पागल बना देता है। Lo how now lo here comes. अब यहां पे क्या हो रहा है, इस डैश के आगे ये पता चल रहा है कि वह किसी को आता हुआ दूर से देखता है। और आप जानते ही हैं ट्रिंकोलो की एंट्री हो रही है। ये एक नया कैरेक्टर है, अभी तक इसका कहीं पे जिक्र नहीं है। ट्रिंकोलो कौन है? ट्रिंकोलो किंग अलोंसो के कोर्ट का जेस्टर है। जेस्टर मतलब होता है कॉमेडियन, राजा को हंसाने वाला। अरे भाई पहले जमाने में व्हाट्सअप या रील्स या इंस्टाग्राम नहीं होते थे ना खुश करने के लिए, तो वहां पे ये व्यक्ति होता था इंस्टा, कपिल शर्मा वहां का। हाँ ये है वहां का राजा के कोर्ट का कपिल शर्मा। कौन? ट्रिंकोलो। समझ गए ना? तो ट्रिंकोलो आ रहा है, उसे दिखता है, उसे लगता है कि ट्रिंकोलो नहीं है बल्कि प्रॉस्पेरो को मैं अभी तक क्या कहता था, बद्दुआ दे रहा था, और लो अभी मैं उसके बारे में बात ही कर रहा था, अभी उसकी एक स्पिरिट आ गई। तो उसे ये लगता है कि ट्रिंकोलो कोई प्रॉस्पेरो द्वारा भेजा गया स्पिरिट है जो मुझे टॉर्मेंट करने के लिए आ रहा है। क्यों? क्योंकि मैं लकड़ियां बहुत धीरे-धीरे पिकअप करके ला रहा हूं, क्योंकि मैं बहुत आलसी हूं। I will flat fall. और उसे छुपने के लिए क्या करता है, ट्रिंकोलो से छुपने के लिए वह जमीन पर लेट जाता है। कितना बदमाश है कैलिबन। और जानते ही हैं वो एक अजीब सा चोंगा टाइप का पहनता है, जानते ही हैं पूरा ह्यूमन तो फेस है भी नहीं उसकी, पूरी बॉडी ह्यूमन बॉडी तो है नहीं। Perchance he will not mind me, अर्थात वह मुझे देख नहीं पाएगा। और अपने आप को छुपाने के लिए क्या करता है, वो अपना क्लोक अपने मुंह के ऊपर, अपने सर के ऊपर डाल देता है और लेट जाता है इस तरीके से कैलिबन। और ट्रिंकोलो, आइए ट्रिंकोलो तो हम जानते ही हैं कि स्पिरिट है नहीं, यहाँ पे, यहाँ पे कैलिबन गलत है और ट्रिंकोलो तो स्पिरिट है नहीं। अब देखिए ट्रिंकोलो क्या करेगा। ट्रिंकोलो, ट्रिंकोलो खुद ही डरा हुआ है, ट्रिंकोलो बच के तैर करके बाहर आ चुका है। अब क्या होगा देखिए, here's neither bush nor shrub, वो खोजता है कोई बुश श्रब पेड़ झाड़ियां खोजता है, to bear off any weather at all, अर्थात जो तेज मौसम में हवाएं चल रही हैं, क्योंकि उस समय स्टॉर्म्स चल रहे थे, थंडर चल रहा था, तो उसको बर्दाश्त करने के लिए वो कोई जगह खोज रहा था जहां पे वो बैठ सके, जिसके सहारा ले सके। अनदर स्टॉर्म, उसे लगा कि एक और तेज तूफान उठ रहा है, क्योंकि इससे पहले टेम्पेस्ट आ ही चुका था जिसमें उसकी शिप डूब गई थी, तो उसे लगता है कि एक और तूफान उठ रहा है एंड अब उसे महसूस होता है कि कहां मैं छुपूं। तो I hear it Sing in the wind, अर्थात मुझे हवाओं में उसकी आवाज सुनाई दे रही है, उसका गीत सुनाई दे रहा है। किसका? टेम्पेस्ट का। यॉन्ड सेम ब्लैक क्लाउड, और दूर उसे दिखाई देते हैं बड़े काले बादल, एंड ह्यूज बड़े बड़े बादल। ऐसे बादल लगता है कि एक बहुत बड़ा बॉम्ब गिरने वाला है। हाँ, किसका? काले लिक्विड्स का बॉम्ब गिरने वाला है। अर्थात दूर से क्या होने वाला है? एक वेसल जिसमें खूब सारा लिकर भरा है, बादलों को कंपेयर कर रहा है वो वेसल जिसमें खूब सारी शराब भरी हुई है, हाँ, और वो लगता है ऊपर से गिरने वाली है। इफ इट शुड थंडर, अगर, अगर थंडर पड़ा, अगर बिजली कड़की, एज इट डिड बिफोर, जैसा पहले हो चुका है, I know not where to hide my head, तब मुझे अपना सर कहां छुपाना है, अर्थात मैं अपने आप को कहां बचाऊं इस बारिश से, इस तूफान से। यॉन्ड सेम क्लाउड, और वैसे ही सेम बादल हैं, और लगता है वैसा ही क्या होगा, पेल फुल, अर्थात खूब जम के वर्षा होगी। तो अभी वो ट्रिंकोलो एक कंफ्यूज स्टेट ऑफ माइंड में है। व्हाट हैव वी हेयर, यहां पर देखिए क्या है, अगेन एक डैश है, और यहां उसकी नजर पड़ जाती है किस पे, लेटे हुए, किस पे, ट्रिंकोलो की लेटे हुए कैलिबन पे नजर पड़ जाती है। और कैलिबन तो आप जानते ही हैं कैसा अजीब सा क्रिएचर है, है ना, पूरा ह्यूमन फिगर तो उसके पास है भी नहीं। तो लगता है कि अ मैन और अ फिश, वो कंफ्यूज्ड है, ये इंसान है कि मछली है। <laughs> उसे लगता है जिंदा है कि मरा है, उसे लगता है ये मछली है। पहले वो सोचता है कि ये मछली है क्योंकि उसके अंदर मछली की महक आ रही होती है, और वो भी एक बहुत पुरानी मछली उसे लगती है क्योंकि बड़ी महकली है, जैसे बड़ी अजीब सी महक आ रही है। A kind of not the newest poor John, जो नॉर्मल मछली होती है वहां पर पाई जाने वाली है, सॉल्ट वाटर फिश है, उसका नाम है पुअर जॉन। तो उसे लगता है ये कोई एक साधारण मछली नहीं है जो पूरे इंग्लैंड में पाई जाती है, नेपल्स में पाई जाती है, बल्कि एक अजीब तरह की मछली है। तो वो ट्रिंकोलो कैलिबन को क्या समझने लगता है, मछली समझने लगता है। Were I in the England now, और काश मैं इस समय इंग्लैंड होता, and as once I was, जैसा मैं अभी हूं, बट दिस पेंटेड फिश, और साथ में देखो क्या कर रहा है ट्रिंकोलो, कह रहा है इस पेंटेड फिश को, अर्थात यह फिश नुमा दिखने वाली आकृति को वहां ले जाऊंगा, क्योंकि पेंटेड मतलब उसे लग रहा है कि फिश जैसे सी आकृति है। नॉट अ हॉलिडे फूल, यहां पे कहना चाहता है कि वो इस, इस फिश जैसी आकृति को, फिश जैसे शेप को, जो कि would give me a piece of silver, इसके बदले मैं क्या कर लूंगा, एक्सचेंज में पैसा ले लूंगा। यहां पे वो क्या यूज करना चाहता है, वो कैलिबन को इस्तेमाल कर पैसे पाना चाहता है। Every fool out on the holiday would pay a silver coin to see him, है ना। जैसे सड़क पे तमाशबीन नहीं होते हैं, कभी भालू ले आते हैं, कभी बंदर ले आते हैं और बंदर का खेल दिखाते हैं, लोग उसको देख के पैसा देते हैं, वैसा ही वो यूज कैलिबन का करना चाहता है इंग्लैंड में ले जा करके। हाँ, इंग्लैंड में उसको दिखाएगा, लोगों को कहेगा देखो ये अजीब मछली देखो, कैलिबन को कहकर, और लोग क्या करेंगे, कैलिबन को के लिए क्या करेंगे, देखने के लिए उसको पैसा भी देंगे।
समझ गया ना क्या कहना चाहते हैं? तो कैलिबन का तमाशा करके पैसा कमाना चाहता है इंग्लैंड में जाके। There would this monster make a man, यहां ये इस मॉन्स्टर की वजह से मैं एक मैन बन जाऊंगा, अर्थात इस, इस गंदे से आकृति वाले जानवर से जैसे दिखने वाले आकृति वाले, अ, कैलिबन की वजह से मैं तो इंसान बन जाऊंगा, मैं तो अमीर बन जाऊंगा। And any strange beast there, और वहां पर जो स्ट्रेंज बीस्ट भी होगा वो भी क्या हो जाएगा, इसकी जैसा इंसान बन जाएगा। When they will not give a doit to relieve a lame beggar, वहां तो लोग क्या करेंगे, किसी एक बैगर को, हाँ किसी एक लंगड़े बैगर को एक डच कॉइन देने को नहीं चाहते हैं। They will lazy out ten to see a dead Indian, पर एक डेड इंडियन को देखने के लिए वो उसका दस गुना देने को आना तैयार है। क्या कहना चाहता है वो? बस इतना ही कहना चाहता है कि इसके लिए मुझे खूब सारे पैसे मिलने वाले हैं, किसी और को लोग पैसा दे ना दें, मेरे इस कैलिबन को देख के तो मुझे खूब पैसे मिलने वाले हैं। Legged like a man, legged मतलब होता है पैर वाला, जिसके पैर हो उसे कहते हैं लेग्ड। ट्रिंकोलो इसमें कैलिबन को कह रहा है क्योंकि कैलिबन के पैर इंसान जैसे हैं, ठीक है। Legged like a man and his fins like arm, उसके आर्म्स, आर्म्स कैसी हैं, फिन्स जैसी हैं, मछलियों में जो फिन्स होती है ना। वॉर्म ओ माय ट्रुथ, तब तक कहता है काश क्या हो, आई स्वीयर, वॉर्म मतलब यहां पर है मैं कसम खाता हूं अपने पूरे विश्वास के साथ, I do let, I do no let lose my opinion, hold it no longer. अर्थात उसे अपने इस बात पे विश्वास नहीं होता है, उसे इस बात पे पूरा भरोसा नहीं होता है। दिस इज नो फिश, क्योंकि ये फिश नहीं हो सकता है, ये कोई एक इस आइलैंड का व्यक्ति है। That had lately suffered a thunderbolt. अब उसे लगता है कि ये कोई मछली नहीं है। देखिए कैलिबन कितना जल्दी चेंज हो रहा है, कह रहा है ये मछली नहीं है, ये अब एक कोई आइलैंड का वासी है जिसपे बिजली गिर चुकी है और बिजली गिरने की वजह से इसका ये शेप हो चुका है। उसे ये नहीं मालूम है कि ये साइकोरेक्स नाम की विच का बच्चा है, है ना, साइकोरेक्स का बेटा है। और तब तक फिर से अचानक बिजली आ, कड़कती है, बिजली कड़कते ही जानते हो कैलिबन डर जाएगा, उसे उस तूफान की याद आ जाएगी, टेम्पेस्ट की याद आ जाएगी। The storm is come again, my best way. और अपने आप को बचाने के लिए क्या करेगा वो, इसी के गैबरडाइन में, गैबरडाइन जानते ही हैं क्या होता है, चोंगा होता है बहुत ढीला सा, लूज क्लोक होता है, इसके अंदर घुस जाएगा, अर्थात कैलिबन के बगल में जाकर के, कैलिबन जमीन में लेटा हुआ है उसके बगल में उसके चोंगे के अंदर घुस जाएगा और लेट जाएगा। समझ गया ना, क्योंकि उसे लगता है इससे अच्छा शेल्टर कहीं नहीं है आसपास, इससे अच्छा बचने की जगह कुछ नहीं है। तो अपने आप को बचाने के लिए वो कैलिबन के बगल में उसके ही गैबरडाइन में अंदर घुस जाएगा। Misery acquaints a man with strange bedfellows, अर्थात जब मुसीबत आती है, अर्थात जब misery mails a man here puts with a strange companion, अर्थात मुसीबत में आदमी किसी के साथ भी क्या करता है, कंपेनियन बन जाता है, साथी बन जाता है। And I will here shroud till the dregs of the storm be past, मैं तब तक यहां पर आराम करूंगा क्या करूँगा, छुपा रहूँगा जब तक कि बादल पूरे छट ना जाए, स्टॉर्म चले ना जाए। और वो क्रीप कर जाता है ग-, गैलिबन के गारमेंट के अंदर, कैलिबन के गैबेडाइन के अंदर। और तब तक कौन पहुँचता है? नशे में झूमता हुआ स्टेफेनो। आप कल्पना करिए, दो लोग, दो लोग चोंगे में घुसे हुए हैं, गैबरडाइन में घुसे हुए हैं, उनमें से कैलिबन और ट्रिंकोलो दोनों डरे हुए हैं। ट्रिंकोलो को बादल का डर है कि बहुत बिजली कड़क रही है, तूफान आ रहा है, और कैलिबन को डर है कि ये तो स्पिरिट है, ये तो स्पिरिट है जो कि प्रॉस्पेरो ने मुझे टॉर्मेंट करने के लिए भेजी है। अब दोनों डरे हुए हैं, दोनों का डर का कारण अलग-अलग है। और तीसरा एक नया व्यक्ति आ रहा है, स्टेफेनो। स्टेफेनो, हाँ, अभी तक इसका कहीं जिक्र नहीं था। स्टेफेनो एक बटलर है। बटलर, हाँ भाई, जो राजा को ड्रिंक्स एंड खाना सर्व करता है। होता है ना, राजा के पर्सनल नौकर होते हैं जो राजा के लिए ड्रिंक पैक लगाते हैं, हाँ, राजा के लिए ड्रिंक सर्व करते हैं, ये वो है स्टेफेनो। तो राजा के खाने का, ड्रिंक का इंचार्ज है स्टेफेनो, और स्टेफेनो बच के आ चुका है। तो मैंने बताया था ना कि इस प्रॉस्पेरो ने ऐसा खुद ही क्या किया, प्लान किया था कि कोई भी डूबेगा नहीं, इस टेम्पेस्ट में एक भी व्यक्ति डूबता नहीं है, और स्टेफेनो भी बच चुका है। अब स्टेफेनो भी नशे की हालत में झूमता हुआ रहा है क्योंकि वो खुद ड्रिंक किया हुआ है, और उसके हाथ में एक शराब की बोतल भी है, और गा रहा है मस्ती से Trinculo, I shall no more to sea, अर्थात मैं समुद्र में दोबारा नहीं लौटूँगा। शैल आई डाई अशोर, जब भी मरूँगा तो समुद्र के शोर पे आके मरूँगा। ये गीत गाता हुआ मस्ती में झूमता हुआ आ रहा है Trinculo, uh, Stephano. And this is, आते ही वो भी डर जाएगा, this scurvy tune to sing at a man's funeral. बोलता है ये गात, ये गीत तो इंसान के म-, मृत्यु पे गाया जा सकता है। हेयर माय कंफर्ट। और बात करते करते वो क्या करता है, ड्रिंक पीता रहता है। स्टेफेनो नशे की हालत में लुढ़कता हुआ चल रहा है, ड्रिंक कर रहा है। Master, the swabber, the boatswain and I, gunner and his mate, loved Moll Meg, ये सब उसके गीत हैं, फालतू बातें कर रहा है, ठीक है ना, ये सब वो अपने गीत में फालतू बात कर रहा है। But none of us cared for Kate, ये सब उसके नशे में है, उसका गीत है। But she had a tongue with a tang, वो फालतू फालतू बात कर रहा है, ठीक। यहाँ पे वो गीत गा रहा है नशे की हालत में और वो झूमता नाचता हुआ पहुँच जाता है। अब दिखता है उसे कौन? कैलिबन। कैलिबन जो है, कैलिबन जो है वो उसे डर जाता है, कहता है ओ, ओ, do not torment मी, मुझ पे, मुझ पे, मुझ पे अत्याचार मत करना, मुझे, मुझे, मुझे पिंच मत करना, मुझे सताना मत, ठीक है ना। और ट्रिंक स्टेफनो ने इस तरह का कोई भी व्यक्ति आज तक नहीं देखा था।
याद रखिएगा ट्रिंकोलो बाहर आ चुका है। What's the matter, have we devil से, क्योंकि उसे वो लगता है कि ये एक डेविल है, भूत है, ठीक है ना। And do you put tricks upon with savages and man of the Ind, अर्थात उसे लगता है कि वो एक रेड इंडियन जैसा है, है ना, क्योंकि रेड इंडियंस जो ओरिजिनल होते हैं किसी प्लेस के, जैसे अमेरिका के ओरिजिनल्स होते हैं रेड इंडियंस, पता ही होगा आपको। वैसे उसे लगता है कि वो उस आइलैंड का क्या है, ओरिजिनल इनहेबिटेंट है, और वो बोल रहा है कि क्या तुम ऐसे ही दिखते हो वाइल्ड टाइप के, है ना। तो I have no escaped drowning to be afraid now of your four legs, क्योंकि ट्रिंकोलो के उसके उसको चार पैर दिख रहे होते हैं, क्योंकि आपको याद होगा दो पैर उसमें, आ, कैलिबन का है और दो पैर उसमें ट्रिंकोलो का है, तो पैर चार हैं और मुंह उसका ढका हुआ है, आवाज एक आ रही है। तो बोलता है मैं डरूंगा नहीं, मैंने अपनी जान बचा ली है स्विमिंग करके, मैं ड्राउन से बच आ चुका हूं और इन चार लोगों, चार पैर वालों से नहीं डरूंगा। For it has been said, क्योंकि ऐसा कहा गया है। क्या कहा गया है ये देखिए, सब स्टेफेनो बात कर रहा है। As a proper man as ever went on four legs can not give him ground. इसका मतलब है यहां पे वो कहना चाहता है कि अगर कोई फाइन फेलो होगा चार पैर वाला तो वो क्या होगा, वो उसे ग्राउंड पे नहीं गिराया जा सकता है। या वो कहना चाहता है it shall be said so again when Stephano breathes at nostril, मतलब जब तक स्टेफेनो ब्रीथ करता है तो वो ब्रीथ किससे करता है, अपने नाक से ब्रीथ करता है। मैंने कहा ना नशे की हालत में है, सिर्फ वो बड़बड़ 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 स्टेफेनो एक फालतू बात बोलता रहेगा। और तब कैलिबन, कैलिबन बार बार एक ही बात बोलेगा, क्या चीज, द स्पिरिट टॉर्मेंट्स मी, मुझे ये स्पिरिट लगता है टॉर्मेंट करने आई है, है ना, उसे ये स्टेफेनो भी स्पिरिट लगता है। And this is the some monster, और स्टेफेनो को बार बार लगता है कि ये कोई मॉन्स्टर है। कैलिबन के बारे में उसे लगता है, पहले बोला था डेविल, अब बोला क्या है ये, ये एक मॉन्स्टर है। उसने कैलिबन को, कैलिबन को मॉन्स्टर कह दिया स्टेफेनो ने, और जिसके चार पैर हैं, and who has got as it takes an egg, और लगता है इस मॉन्स्टर को क्या हो गया है, फीवर हो गया है, क्योंकि, क्योंकि साथ में ट्रिंकोलो है जो कांप रहा है, याद है ना, डर से कांप रहा है, और कैलिबन भी खुद डरा हुआ है, तो उसे लगता है कि इस मॉन्स्टर को कोई फीवर है, कंपन चल रहा है। Where the devil he learn our language, उसे लगता है किसने सिखा दिया इस डेविल को, है ना, कभी मॉन्स्टर बोल रहा है, कभी डेविल बोल रहा है, बोलता है इस डेविल को किसने सिखा दिया हमारी भाषा। कैलिबन भी इंसानों की भाषा बोल लेता है, टूटी फूटी बोल लेता है, और आपको याद होगा सिखाने वाला प्रॉस्पेरो है। I will give him some relief, मैं उसे कुछ रिलीफ दूंगा। And if but for that, if be but for that, मतलब वो कहना चाहता है कि मैं उसको रिकवर करना चाहता हूं। I will recover him and keep him tame, और इसे मैं क्या करूंगा, पालतू बना लूंगा। टेम मतलब पेट कर लूंगा, अपने अंदर में रख लूंगा। And get to Naples with him, और जब नेपल लौटूंगा तो उसको साथ में ले जाऊंगा। He is a present for any emperor that ever trod on the neat ladder. अर्थात वहां पे मौजूद जो भी एम्परर होगा जो कि नीट लैडर अर्थात नॉर्मल लाइफ जी रहा होगा, तो उसको मैं ये गिफ्ट दे दूंगा। अगेन वही सोच ट्रिंकोलो की थी कि इसका इस्तेमाल करके कैलिबन का मैं लंदन में, इंग्लैंड में जाऊंगा, पैसे कमा लूंगा। और यही सोच इसकी भी है, स्टेफेनो की है, कि इसको राजा को क्या करेंगे, गिफ्ट में दे देंगे। जाएंगे नेपल्स, नेपल्स के राजा को गिफ्ट कर देंगे, कहेंगे बड़ा अजीब सा गिफ्ट है ये, ये पालतू गिफ्ट देख के राजा भी उसे गिफ्ट दे देगा, है ना। तो दोनों ही इस कैलिबन का यूज करना चाहते हैं। और कैलिबन क्या सोच रहा है, कैलिबन सोच रहा है ये तो स्पिरिट आ गई है, बार बार कहता है मुझे टॉर्मेंट मत करो, मुझे मत सताओ, मुझे मत पिंच करो, I will bring my wood, मैं घर में लकड़ी जल्दी जल्दी लेके आऊंगा, अब मैं काम जल्दी जल्दी करूंगा, क्योंकि उसे लगता है कि वो स्लो था लकड़ी लाने में और इसीलिए प्रॉस्पेरो ने उसके पीछे इस स्पिरिट्स को भेजा है। तब तक स्टेफेनो बोल पड़ेगा क्या, he is in his fit, उसे लगता है अभी भी ये क्या कर रहा है, फीवर कर रहा है, कपकपी कर रहा है, and does not talk after the wisest, अभी भी ठीक से ये बात नहीं कर रहा है, उसे लगता है कि ये कुछ बड़बड़ा रहा है Caliban. He shall taste of my bottle, और इसे क्या करेंगे, मैं अपनी बॉटल का टेस्ट करा देता हूं। And if he never drink wine afore, इससे पहले उसने जरूर ये वाइन नहीं पी होगी। Will near, will go near to remove his fit, और यह पीने के बाद उसका फिट चला जाएगा। फिट मतलब एक तरह का दौरा होता है, है ना, कपकपी का दौरा है, जरूर उसका दौरा चला जाएगा। If I can recover him and keep him a tame, फिर वही कहता है कर मैं इसे टेम बना लूं, टेम मतलब पालतू कर लूं। I will not, I will not take too much for him, अर्थात मुझ-, मुझे इसके लिए और कुछ नहीं करना पड़ेगा, मुझे और कोई प्राइस इसको नहीं देनी होगी, मुझे और कीमत नहीं देनी है, बस ये क्या करना है, इसे टेम बनाना है। He shall pay for him, ये तो खुद ही मुझे अपने लिए पैसे दे देगा, क्योंकि ये खुद ही एक कमाऊ वस्तु है मेरे लिए। दोनों ही कैलिबन स्टेफेनो, हाँ, ट्रिंकोलो स्टेफेनो, दोनों ही कैलिबन का फायदा लेना चाहते हैं। अब कैलिबन फिर बोलेगा, thou dost me yet little hurt, अर्थात तुम मुझे चोट मत पहुंचाना, तुम हिम्मत मत करना मुझे चोट पहुंचाने की। दाउ विल्ट एनॉन, तुम जल्दी देखोगे, I soon know it thy trembling, है ना। Now Prospero works upon thee, Prospero ने मुझ पर अपना जादू करने की कोशिश की है। वो बड़बड़ कर रहा है कैलिबन, क्योंकि उसे लगता है कि ये प्रोस्पेरो की स्पिरिट्स हैं और इसीलिए उनको प्रोस्पेरो के बारे में बता रहा है। कम ऑन योर वेज, उसे बोलता है अरे भाई जाग जा, Come on your ways, open your mouth, तू इतना बहुत बोल रहा है, पहले मुंह खोल। Here is which is give language to you. और इसको कह रहा है कैट, देख रहे हैं, कभी बोल रहा है मॉन्स्टर, कभी डेविल, कभी कैट। ओपन योर माउथ, अपना मुंह खोलो। और उसे क्या करता है, अपनी शेकिंग को दूर करने के लिए, अर्थात तुम्हारी जो कपकपी है, तुम्हारा जो कंपन है, इसको दूर करने के लिए मैं तुम्हें ड्रिंक देता हूं। कैलिबन को क्या करता है, वो ड्रिंक पिला देता है और कहता है you can not tell who is your friend, open your chap again. फिर से क्या करता है, एक बार और ड्रॉप पिला देता है। तो इस तरीके से उसने कैलिबन को क्या करा दिया, शराब पिला दी। आप जानते ही हैं शराब पीने के बाद तो आदमी कैसा बिहेव करता है। अब तो ट्रिंकोलो, अरे सॉरी कैलिबन क्या हो जाएगा, बस मस्त हो जाएगा। अब ट्रिंकोलो भी इतनी सारी बातें सुन करके पहचानने लगेगा, बोलेगा मुझे ये आवाज पहचान में आ रही है, ये आवाज उसे लगता है कि मेरे हिसाब से तो ही इज ड्राउंड। उसे पहचान में आती है कि स्टेफेनो है, पर लगता है नहीं स्टेफेनो तो डूब गया होगा, but these are the devils, और उसे लगता है कहीं ये तो डेविल नहीं है, और ओ डिफेंड मी, और फिर डर जाता है वो। तब तक क्या होता है, स्टेफेनो चार पैर और दो आवाज। अब दूसरी आवाज किसकी है, ट्रिंकोलो की आवाज भी आ चुकी है। उसे लगता है ये दूसरी आवाज है, पहली आवाज तो आपने देख लिया कैलिबन की, दूसरी आवाज आने वाली थी वो ट्रिंकोलो की थी। अब मोस्ट डेलिकेट मॉन्स्टर, ये मॉन्स्टर तो है बहुत डेलिकेट मॉन्स्टर है। His forward voice now is to speak well of his friend. एक आवाज उसकी किसकी निकल रही है, एक पहचान वाले दोस्त की आवाज निकल रही है। And his backward voice is of foul speeches. तो एक जो फाउल स्पीचेस आ रहा है आप जानते हैं वो कैलिबन है, और एक जो नोन स्पीच आ रही है वो है ट्रिंकोलो की है। तो दोनों की स्पीच उसे सुनाई दे रही है। If all the wine my bottle will recover him, अर्थात मैं शराब से इसको रिकवर कर सकता हूं। I will help his ague, और इसकी जो कंपन है, इसका जो फीवर है, जो कपकपी ये डर है, इसका शराब से दूर कर दूंगा। और कैलिबन को फिर से पिलाता है। And I will pour some in the other mouth. Other mouth समझ गया ना किसको, ट्रिंकोलो को। और वो दूसरा माउथ कौन है, ट्रिंकोलो का है। कहता है मैं इसके दूसरे मुंह में भी क्या करता हूं, ड्रिंक पिलाता हूं, क्योंकि उसे वो दो मुंह वाले और चार पैर वाला मॉन्स्टर लगता है। तब तक ट्रिंकोलो आवाज लगा देता है, अरे स्टेफेनो। स्टेफेनो बोलता है अरे ये मुंह तो मेरा नाम जानता है, अरे ये मुंह तो मेरा नाम बुला रहा है, मर्सी मर्सी, हे भगवान, this is a devil and no monster. अभी तक तो उसको कह रहा था मॉन्स्टर, अब कह रहा है डेविल है। डेविल मतलब जानते हो ना, भूतिया, है ना। And I will leave him, मैं भागूंगा यहां से। I have no long spoon, क्योंकि जानते हो ना पहला बिलीव था कि मॉन्स्टर सॉरी डेविल से बचने के लिए एक लॉन्ग स्पून होना चाहिए। पहले ऐसी ही एलिजाबेथन बिलीफ है कि लोग मॉन्स्टर से बचने के लिए क्या करते थे, एक ऐसा विश्वास है, अंधविश्वास है, एक लंबा स्पून क्या करेगा, इंसान को डेविल से बचा सकता है। और इसीलिए स्टेफेनो यहां डर जाता है। अब स्टेफेनो डर जाता है ट्रिंकोलो की आवाज सुनकर, बोलता है अरे ये तो मॉन्स्टर नहीं है, डेविल है, क्योंकि ये तो मेरा नाम जानता है। और ट्रिंकोलो फिर आवाज लगाएगा, अरे रुको स्टेफेनो भाई मैं हूं।
If thou be said Stephano touch me, क्योंकि अगर तुम स्टेफेनो हो तो तुम मुझे छुओ, एंड स्पीक टू मी, मुझसे बात करो, क्योंकि मैं ट्रिंकोलो हूं। बी नॉट अफ्रेड, मुझसे डरो मत मेरे दोस्त, मैं तुम्हारा दोस्त हूं। आप जानते ही हैं सब शिप में लौट के आ रहे थे, है ना, और ये शिप जो ड्राउन हो गई है उसी के बचे हुए लोग हैं ये, ट्रिंकोलो भी और स्टेफेनो भी। अब स्टेफेनो उसे पहचान जाएगा, कहेगा आगे आओ, एंड आई पुल दी, क्योंकि उसके वो गैबरडाइन में घुसा हुआ है, उसके अंदर से उसको बाहर निकाल रहा है, है ना, बाय और लेसर लेग्स, है ना, उसके पैर पकड़ के निकालता है बाहर। And if any be Trinculo's leg these are they, वो ट्रिंकोलो के पैरों को पहचानते हुए, हाँ, उस गैबरडाइन के अंदर घुसा है ट्रिंकोलो, उसके पैरों को खींच लेता है। दाउ आर्ट वेरी ट्रिंकोलो इंडीड, अरे तुम तो मेरे ही ट्रिंकोलो हो। तो पूछता है अरे ट्रिंकोलो तुम यहां कैसे पहुंचे? ट्रिंकोलो बोलता है I took him to be killed with the thunder stroke, मुझे लगा कि ये क्या है, थंडर स्ट्राइक से ये मरा हुआ है, ठीक है ना। But art thou not drowned, और क्या तुम नहीं डूबे हो मेरे दोस्त स्टेफेनो? तो स्टेफेनो भी अपनी कहानी बताएगा कि कैसे वो बच के बाहर आया। और ट्रिंकोलो पूछता है I hope now thou art not drowned, मुझे उम्मीद है तुम डूबे नहीं हो, और इसीलिए इस स्टॉर्म में, अब ये तूफान क्या है, खत्म हो चुका है। I hid me under the dead moon calf, यहां डेड मून काफ कौन है? क्योंकि उसे ट्रिंकोलो को लगता है कि ये एक मून काफ है। मून काफ किसे कहते हैं? एक डिफॉर्म्ड क्रिएचर, एक ऐसा, एक ऐसा क्रिएचर जो, जिसका रूप बिगड़ा हुआ है। आप जानते ही हैं कि कैलिबन का प्रॉपर इंसान जैसा रूप नहीं है। मून काफ मतलब a creature which is supposed to be formed due to influence of the moon. और गैबरडाइन तो मैंने बता दिया, ये कैलिबन के गैबरडाइन में अपने आप को छुपा लेता है उस तूफान से बचने के लिए। And art thou living Stephano, फिर वो स्टेफेनो कहता है तुम जिंदा हो, ओ स्टेफेनो, टू निपोलिटाइन एस्केप, अर्थात सिर्फ दो ही नेपोल्स के लोग जिंदा हैं, इस बात की उन लोग खुशी मनाते हैं, मैं और तुम दो लोग जिंदा हैं। स्टेफेनो क्या कहेगा, prithee do not turn me about, my stomach is not constant, अर्थात क्या ना करो, ज्यादा मुझे क्या करो, डिस्टर्ब ना करो, मेरा आई एम नॉट स्टेडी, समझ गए ना, मैं ठीक नहीं हूं। अब कैलिबन देखो, कैलिबन हमसे बात कर रहा है असाइड, क्योंकि अब कैलिबन को क्या लगेगा कि ये मॉन्स्टर, ये स्पिरिट नहीं है। These are the fine things, these be the fine things if they are not spirits. तो उसे पहली बार एक ऐसे लोग मिले हैं जो कि प्रॉस्पेरो के अंडर में नहीं है, पहली बार उसे ऐसे लोग मिले हैं, तो उसे लगता है कि ये कोई गॉड है। वो बार-बार उन्हें क्या करना मा-, मा-, महसूस करेगा, गॉड में से करेगा। क्यों? क्योंकि उनके हाथ में एक सेलेस्टियल लिक्विड है। सेलेस्टियल मतलब होता है हेवनली। आप जानते ही हैं, शराब पी के तो जानते ही क्या हालत होती है। अतः उसे लगता है कि ये ईश्वरीय अमृत है जो इसे पिला दिया गया है, and I will kneel to him. अब तो कैलिबन आज तक कैलिबन क्या कर रहा था, बदतमीजी से बिहेव कर रहा था, अब कैलिबन इनका गुलाम बन जाएगा, नील डाउन कर जाएगा और वो स्टेफेनो, स्टेफेनो को भगवान मानने लगेगा। How dost thou escape, Stephano Trinculo से बात करता है कि तुम कैसे बचे, तुम यहाँ कैसे पहुँचे। Swear by this bottle thou camest hither, कैसे आए तुम कसम खा के बताओ। I escape but upon a butt of sack which the sailors heaved overboard, अर्थात मैंने एक बड़े से कास्क, कास्क एक बड़ी सी टाइप का रैक टाइप का होता है, मैंने एक शराब के कास्क जिसमें शराब की बहुत सारी बोतल रखी थी उसके ऊपर चढ़ गया मैं और उससे तैर करके बाहर चला आया। अर्थात सारी शराब का जो इंतजाम है इसी के पास रह गया, उसी में क्योंकि बच के चला आया बाहर, तो उसी में से शराब की बोतल निकाल निकाल के पी रहा है, मजे कर रहा है ये। Which I made of the bark of a tree, जिसे मैंने क्या किया है, आ, पेड़ की लकड़ी की तरह इस्तेमाल करके और अपने हाथों से तैरते हुए उस कास्क के ऊपर, शराब के बोरे के ऊपर एक तरह से लेटा और लेटते हुए बाहर तैर के चला आया। तो इस तरह से स्टेफेनो ने बताया किस तरह से उसकी जान बच गई है। और कैलिबन क्या करता है, कैलिबन तो कहता है मैं तो कसम खाने को तैयार हूं कि जो तुम्हारे पास बॉटल है, उसको तो मालूम नहीं है शराब क्या चीज होती है कैलिबन को, कहता है तुम्हारे पास जो बॉटल है मैं उसका गुलाम हूं, है ना, क्योंकि ये लिक्विड अर्थली नहीं हो सकता या, या लिक्विड धरती का नहीं है, समझ गए ना, शराब के बारे में कह रहा है। और स्टेफेनो कहता है स्वीयर देन, और स्टेफेनो ट्रिंकोलो से बात करता है, कहता है तुम बताओ तुम कैसे एस्केप किए, तो वो बताता है मैं तैर के आया। बोला ट्रिंकोलो कि मैं तैर के आया जैसे कि डक तैर लेती हैं, और मैं सु-, इसके लिए कसम खाने को तैयार हूं। तो स्टेफेनो मजाक उड़ाते हुए कहता है तो खाओ बाइबल की कसम, खाओ बाइबल की कसम, और फिर ट्रिंकोलो को ड्रिंक पिलाता है और कहता है कि thou canst swim like a duck, तुम डक की तरह नहीं स्विम कर सकते, दाउ आर्ट, क्योंकि तुम गूस जैसे दिखते हो, तुम डक नहीं हो सकते, तुम गूस हो। गूस एक तरह का, आ, पक्षी होता है, तो तुम डक नहीं हो, तुम बल्कि गूस हो। और ट्रिंकोलो और स्टेफेनो आपस में बातें कर रहे होते हैं और ट्रिंकोलो बोलता है hast any more of this, मतलब और ऐसी बोतल है। तो स्टेफेनो कहता है अरे चिंता मत करो, पूरा होल बट है, अर्थात पूरा एक, एक रैक है हमारे पास इसका। और my cellar is in the rock by the sea side, और कहाँ रखा है ये सब, मेरे पास एक अंडरग्राउंड सेलर है, एक कमरा है अंडरग्राउंड, जहाँ पे मैंने बहुत सारी शराब स्टोर करके रखी हुई है। आपको याद ही है शराब के पूरे बोरे में या कास्क में वो तैर के बाहर आया था। हाउ नाउ, और उन लोग स्टेफेनो मजाक उड़ाते हुए बोलता है, फिर से मजाक उड़ाता है, और ये मजाक किसका उड़ा रहे हैं, मून काफ किसे कह रहे हैं, वो मून काफ कह रहे हैं अगेन कैलिबन को। How does this thine ague, बोलता है इसको ये, ये कहाँ से तुम्हें मिला, ये फीवर करता हुआ आदमी। कैलिबन बोलता है thou has not dropped from heaven, पूछता है अरे भैया आप लोग भगवान ऊपर से तो नहीं आए हो, क्योंकि कैलिबन को यकीन हो गया है कि ये इंसान प्रोस्पेरो के आदमी नहीं है, प्रोस्पेरो के स्पिरिट्स नहीं है, तो जरूर ये कोई भगवान होंगे, क्योंकि इनके पास एक ईश्वरीय अमृत दृश्य, अमृत, अ, ड्रिंक है।
स्टेफनो कहता है, O out of the moon I do assure thee, हाँ मैं मून से आया हूँ, and I was the man in the moon when the time was. अर्थात मजाक करते हुए स्टेफनो कहता है कि मैं ही वो इंसान हूँ जो मून पे दिखाई देता है, है ना। ऐसा माना जाता है कि मून में जो माउंटेन्स हैं, है ना, मून को दूर से देखेंगे तो उसमें दिखाई देगा ना। The mountain in the moon resembles a man with a lantern, dog and a bush. तो कहता है मैं ही वो इंसान हूँ जो मून से चढ़ के आया हूँ। अगेन कैलिबन कहता है I have seen thee in her. Hello, Caliban भी और पाजी है, कह रहा है हाँ हाँ मैंने आपको देखा है मून के अंदर, हर यहाँ पे है मून में। And I do adore thee, और मैं आपको बहुत पसंद करता हूँ। अडोर मतलब like thee. My mistress showed me thee thy dog and thy bush. तो उसने कहा था ना कि मेरी, मेरी मिस्ट्रेस ने तुम्हें दिखाया है, तुम्हारे बारे में बताया है कि तुम्हारे डॉग को तुम्हारे बुश के बारे में। अब स्टेफेनो, अब स्टेफेनो कहता है come swear to thee kiss the book, I will furnish it anon and with new content. अर्थात वो स्टेफेनो कैलिबन को और ड्रिंक पिलाता है, है ना। और ट्रिंकोलो कहता है by the good light this is very shallow monster. ये लोग इसका मजाक उड़ाते रहते हैं। शैलो मतलब होता है जिसके पास दिमाग नहीं है, एम्प्टी हेडेड, ठीक है ना। देखिए जिसके पास दिमाग नहीं है। And I fear, I afraid of him. किसके लिए कह रहा है? ट्रिंकोलो कह रहा है कैलिबन के लिए। अ वेरी वीक मॉन्स्टर, क्योंकि ये बहुत ताकतवर नहीं है, ऑब्वियस बात है कैलिबन के पास बहुत पावर नहीं है। The man in the moon, a most poor credulous monster, well drawn monster. तो यहाँ ट्रिंकोलो और स्टेफेनो दोनों कैलिबन का मजाक उड़ाते हैं, पर कैलिबन को कोई इससे फर्क पड़ने वाला नहीं है, क्योंकि कैलिबन भी अब इन दोनों को अपना भगवान मान चुका है। और कैलिबन बोलता है I will show thee every fertile inch of thee, मैं तुमको यहाँ की हर एक फर्टाइल भूमि दिखा दूंगा। I will kiss thy foot, मैं तो तुम्हारा कदम भी चूमने को तैयार हूं, क्योंकि तुम मेरे भगवान हो। शराब देखते हो इंसान से कुछ भी करा सकती है, वही हाल है कैलिबन का भी। नशे में उसको ये लोग भगवान लग रहे हैं और उसको सब कुछ बताने को तैयार है। और देखिए ट्रिंकोलो क्या करेगा, by this light a most perfidious and drunken monster. ये लोग फिर मजाक उड़ा रहे हैं, कह रहा है इसके बारे में कि ये बहुत ही गद्दार ट्रेचरस मॉन्स्टर है। When God's asleep he will rob his bottle, अर्थात जब ये गॉड कौन है, जब स्टेफेनो सो जाएगा तो उसकी ये शराब चुरा लेगा। देखिए दोनों जन स्टेफेनो और ट्रिंकोलो दोनों जन कोई भी मौका नहीं चूक रहे हैं, कैलिबन का मजाक उड़ाते रहते हैं, पर कैलिबन को कोई फर्क नहीं पड़ रहा है।
आइए, कैलिबन बार बार कहता है मैं तो तुम्हारे कदम चूमूँगा, and I will swear to by subject, मैं तुम्हारा गुलाम बनने को तैयार हूँ। स्टेफेनो कहता है तो चलो आओ, कसम खाओ मेरी। I shall laugh myself to that, to this puppy headed. Puppy headed मतलब stupid headed, stupid as a puppy. देख रहे हो मजाक उड़ा रहे हैं लोग। कह रहा है ये कैसा मॉन्स्टर है, पप्पी हेडेड मॉन्स्टर। अलग अलग नामों से उसको बुला रहे हैं ना, मून का पप्पी हेडेड, स्कर्वी मॉन्स्टर है, वेरी अगली मॉन्स्टर है, है ना। I could find in my heart to beat him, मतलब मेरे, मेरा मन कर रहा है कि इसको मैं क्या करूँ, in my heart to beat him, समझ गए ना। तब तक स्टेफेनो क्या करता है, कम किस, और जैसे मैंने कहा ना उसको हाथ चूमने के लिए अपना देता है, और साथ में उसको क्या करता है, कैलिबन को ड्रिंक पिलाता है। अगेन ट्रिंकोलो क्या कहता है, that poor monster in drunk, क्योंकि कैलिबन ड्रंक है और पूरी तरह से किसके अंडर में है, स्टेफेनो के अंडर में है, और वो कह रहा है बार बार कि वो पूरे तरह से नशे में है, ये एक हेटफुल मॉन्स्टर है, अर्थात जिसको आप पसंद नहीं करेंगे, डिटेस्ट कर देंगे। कैलिबन को कोई फर्क नहीं पड़ रहा है। I will show thee the best spring, मैं आपको यहाँ पर ताजे पानी का स्प्रिंग दिखाऊँगा। I will pluck the berries, मैं आपको बेरीज कहाँ से मिल सकते हैं, बेर कहाँ मिलेंगे वो बताऊँगा। मैं आपको मछली पकड़ के दूँगा, आपके लिए लकड़ी लेके आऊँगा, ठीक है, अर्थात मैं आपके सारे काम करूँगा। A plague upon the tyrant I serve, अभी तक मैं एक टायरेंट की सर्व करता था, मैं एक टायरेंट की नौकरी करता था। टायरेंट कौन है यहाँ पर, प्रॉस्पेरो। अभी तक हम प्रॉस्पेरो की नौकरी कर रहे थे जो कि, जो कि मुझे परेशान करता था, मैं उसे श्रापित करता हूँ। I will bear him no more, अब मैं उसकी नौकरी नहीं करूंगा। बट फॉलो दी, अब मैं आपके पीछे पीछे चलूंगा क्योंकि आप मेरे लिए सबसे वंडरफुल हो। बताया ना, ट्रिंकोलो और कैलिबन की वजह से इनका काया पलट हो जाएगा। ट्रिंकोलो मजाक उड़ाने से एकदम बाज नहीं आ रहा है, बार बार बोल रहा है ridiculous monster to make a wonder of poor drunkard, ठीक है ना, ये ड्रंकर्ड व्यक्तियों का साथ देने वाला मॉन्स्टर। अगेन कैलिबन क्या बोलेगा देखिए, I pray thee let me bring thee where the calves are, अर्थात मुझे ले चलो, मैं तुमको क्या करूँ बताऊँ कहाँ पर एप्पल्स मिलते हैं, ठीक है ना। I and I with my long nails will dig the pig nuts, और मैं तुमको क्या खोज के दूँगा, पिग नट्स। पिग नट्स क्या होते हैं, एक तरह के नट्स होते हैं जिसको जमीन से निकाल के खाया जा सकता है। And show thee a jay nest, और तुम्हें क्या दिखाऊँगा, जे नाम की एक चिड़िया होती है जिसके अंडे लोग खाते हैं, ठीक है, तो मैं तुम्हें जे नेस्ट दिखाऊँगा। और क्या करूँगा, instruct thee how to snare a nimble morse marmoset. क्या करूँगा, मार्मोसेट को कैसे आप क्या करोगे, अपने कंट्रोल में ले लोगे।
ठीक है ना। I will bring thee to cluster of fibrate, आपके लिए क्या ले आऊंगा, फाइ फिलब्रेट ले आऊंगा। फिलब्रेट क्या होता है, अगेन हेजल नट होता है, खाने वाले एक नट्स होते हैं, ठीक है। अर्थात आपके खाने पीने का, आपके रहने का सबका इंतजाम मैं करूंगा, क्योंकि मैं आपका सेवक हूं। Sometimes I will get the young scammels from the rock, और क्या ले आऊंगा, स्कैमल ले आऊंगा। स्कैमल एक तरह की बर्ड होती है, ठीक है ना। क्या करेगा, ये सब खाएंगे इन लोग। Will thou go with me, मतलब आप लोग मेरे साथ चलिए, मैं आपके सारा इंतजाम करता हूं। Stephano, I pray thee let the way without any more talking, अब मुझसे ज्यादा बात मत करो। Trinculo the king and all our company else being drawn, तो वो कहता है कि मैं तुम लोग का किंग हूं और तुम हमारी कंपनी में चलो। We will inherit here, हम लोग क्या करेंगे, यहीं अपना राज्य बनाएंगे। हेयर बियर माई बॉटल, और उसको एक बॉटल उसके हाथ में दे देता है, क्योंकि अब वो अपने आप को स्टेफनो राजा जैसा महसूस करता है, क्योंकि बार बार कैलिबन उसे अपना राजा, अपना भगवान कहता है ना, बार बार कहता है। तो अब, अब स्टेफनो भी क्या करने लगता है, अपने आप को एक, एक राजा जैसा महसूस करने लगता है, ठीक है। और कहता है ट्रिंकोलो को, we will fill him by and by again, अर्थात इस बॉटल को हम लोग क्या करेंगे, जब जब फिनिश होती जाएगी इस बॉटल को बार बार भर के लेते आएंगे। और कैलिबन क्योंकि ड्रंक हो चुका है, वो अब मस्ती में जा रहा है, फेयरवेल मास्टर, ठीक है ना। और ट्रिंकोलो अभी भी मजाक उड़ा रहा है, अ हाउलिंग अ ड्रंकर्ड। और ट्रिंकोलो भी अजीब अजीब सा गाना गाएगा, no more dams I will make for fish, ठीक है ना, अजीब अजीब से गाना गाएगा, अपने आज़ादी का गाना गाए कि मैं आज़ाद हो गया, प्रॉस्पेरो से आज़ाद हो गया, ऐसा वो गाना गाएगा। एंड लास्ट में स्टेफेनो बोलेगा, O brave monster lead the way, अर्थात हमें ले चलो, हमें ले चलो। तो इस तरीके से ये पूरी ये जो सीन है वो एक तरह से सब प्लॉट है। और इसके बाद कैलिबन इसको प्रॉस्पेरो से लड़ाई करके और प्रॉस्पेरो को मारने की सलाह देगा, और किस तरीके से, आ, प्रॉस्पेरो, प्रॉस्पेरो को मारने के लोग प्लान बनाएंगे। और प्रॉस्पेरो की बेटी, हाँ हाँ, प्रॉस्पेरो की बेटी मिरिंडा से वो चाहेगा कि ये शादी कर ले, स्टेफेनो से शादी कर ले और यहाँ का राजा बन जाए। आगे की कहानी और डिटेल में समझेंगे, एक एक लाइन बाय लाइन समझेंगे। और यहाँ तक अगर समझ में आ गया है तो यहाँ पर सर के लिए लाइक बनता है। और पीछे के किसी सीन को देखना होगा तो बस क्या करो, एक्ट का नाम लिखो। लेट्स से आपको एक्ट 1 Scene 2 समझना है, बस आप टाइप करिए एक्ट 1 Scene 2 और आगे लिख दो बाय Sir Tarun Rupani. हाँ, आपको बनाए मेरे लेसन वीडियोस मिल जाएंगे। So thank you and love you and God bless you, bye.